कुसुम और मीता के स्वभाव में जमीन आसमान का अंतर था। सगी बहनें होने के बाद भी एक संस्कारी तो दूसरी अहंकारी थी। बड़ों की आज्ञा का पालन करना और सबसे तहजीब से बात करना कुसुम का स्वभाव था, तो वहीं मीता कुसुम से बिल्कुल उलट घमंडी और बड़बोली थी। परिवार के लोग तो दूर, पड़ोसी भी मीता से बात करने से कतराते थे। दोनों बहनें कॉलेज में पढ़ती थी। एक बार की बात है, बारिश का मौसम था। आसमान में काले बादल छाए हुए थे। सावित्री ने मीता से कहा, बेटी मीता, देख बारिश होने वाली है, जाकर छत पर से कपड़े उतार ला वरना गीले हो जाएंगे। मैं क्यों जाऊं? कुसुम से कह दो वो कपड़े ले आएगी। कुसुम पढ़ाई कर रही है, तू तो मेकअप कर रही है, तू जाकर ले आ। अब वैसे भी बारिश होने वाली है, तू सच सवर कर कहाँ जाएगी? मैं कहीं जाऊं या ना जाऊं, लेकिन छत से कपड़े लेने तो बिल्कुल नहीं जाऊंगी। मीता सावित्री से बहस कर रही थी, इतने में कुसुम छत से कपड़े उठाकर ले आती है। रहने दो माँ, मैं कपड़े ले आई हूँ। तभी जोर की बारिश शुरू हो जाती है। अच्छा किया कुसुम बेटी, वरना कपड़े गीले हो जाते। कुसुम कपड़े संभाल कर रखने लगती है। इधर मीता मेकअप करके तैयार होकर मोबाइल से सेल्फी ले रही थी। ये देखकर सावित्री मन ही मन परेशान हो जाती है। ना जाने इस लड़की का क्या होगा, कब अकल आएगी इसे। तुम क्यों परेशान होती हो माँ? देखना मीता बहुत जल्द संस्कारी बन जाएगी और तुम्हारी हर बात मानेगी। ना जाने वो दिन कब आएगा। कुसुम और मीता के पिता अरुण एक किसान थे। वो खेती करके अपनी दोनों बेटियों को पढ़ा रहे थे। बारिश तेज होता देख सावित्री को अरुण की चिंता सताने लगती है। कुसुम बेटी, तेरे बाबा कहीं बारिश में भीग ना जाएं, नहीं तो उनकी तबीयत खराब हो जाएगी। तुम चिंता मत करो माँ, बाबा को कुछ नहीं होगा। तभी अरुण घर आ जाते हैं। वो बारिश में बुरी तरह भीग चुके थे और लगातार छींक रहे थे। जिसका डर था वही हुआ, आपकी तबीयत खराब हो गई है।
मुझे कुछ नहीं होगा सावित्री, मुझे तो फसल की चिंता सता रही है।
बाबा, आप फसल की चिंता मत कीजिए, जल्दी से कपड़े बदल लीजिए, मैं आपके लिए काढ़ा बनाकर लाती हूँ। काढ़ा पीते ही आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी। अरुण कपड़े बदलता है और कुसुम उसके लिए काढ़ा बनाकर लाती है। लेकिन मीता को इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, वो तो सेल्फी लेने में बिजी थी। कुसुम अपने बाबा को काढ़ा बनाकर पिलाती है। हम्म, ये कुसुम कैसे बाबा को मक्खन लगा रही है, जैसे मैं कुछ समझती नहीं। मैं किसी को मक्खन नहीं लगाऊंगी। लेकिन काढ़ा पीने के बाद भी अरुण को आराम नहीं मिलता, उसकी तबीयत और बिगड़ जाती है। कुसुम ने जब अरुण का सर छूकर देखा तो उसे तेज बुखार था। माँ, बाबा को बुखार है, बाबा के लिए दवाई लानी होगी। लेकिन बाहर बहुत तेज बारिश हो रही है, तू भी भीग जाएगी। मुझे कुछ नहीं होगा माँ। तभी मीता कहती है, कुसुम को काढ़ा बनाना आता ही नहीं है बाबा, अगर मेरे हाथ की चाय पी लेते तो इनकी सर्दी तुरंत ठीक हो जाती। तो तूने चाय क्यों नहीं बनाई? हम क्योंकि मैं सेल्फी लेने में बिजी थी। ना जाने तुझे कब बुद्धि आएगी कि अपने माता पिता से कैसे बात करते हैं।
जाने दो सावित्री, बच्ची है, धीरे धीरे सब समझ जाएगी।
इधर कुसुम जल्दी से छाता लेकर जाती है और मेडिकल स्टोर से अपने बाबा के लिए दवाई खरीदती है। सड़क पर बारिश का गंदा पानी जमा हो गया था, लेकिन इसकी परवाह किए बिना वो दवाई लाकर अरुण को खिलाती है। बाबा, लीजिए दवाई खा लीजिए, इससे आपका बुखार जल्दी उतर जाएगा। दवाई खाने के बाद अरुण को कुछ आराम मिलता है। दूसरे दिन सुबह अरुण खेत पर जाने के लिए तैयार होने लगता है। अरे, आप कहाँ जा रहे हैं? आपकी तबीयत अभी ठीक नहीं है।
खेत में पानी भर गया है सावित्री, पानी नहीं निकाला तो फ़सल खराब हो जाएगी।
बाबा, आप कहीं नहीं जाएँगे। खेत से पानी मैं निकाल दूँगी, हमारी फ़सल को कुछ नहीं होगा।
लेकिन कुसुम बेटी, इस काम में बड़ी मेहनत लगती है, तू अकेले ये सब कैसे कर पाएगी?
बाबा, आप भी तो सारा दिन खेत में अकेले मेहनत करते हैं। आज मैं आपकी तरह अकेली मेहनत करूँगी। तब सावित्री मीता से कहती है कि वो खेत पर जाकर कुसुम की मदद करे। मीता, तू कुसुम के साथ खेत पर जाकर उसकी मदद कर दे। क्या मैं खेत पर काम करूँगी? मेरे खूबसूरत पैर गंदे हो जाएँगे माँ। कुसुम के पैर तो बदसूरत हैं। उसके पैर गंदे हो जाएँगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मेरे पैर गंदे हो गए तो गाँव के लोग क्या कहेंगे? कुसुम को अकेले जाने दो। मीता, मैं देख रही हूँ, दिन पर दिन तू घमंडी और बदतमीज होती जा रही है। मेरा कहना नहीं मानती, कुसुम को दीदी नहीं बुलाती, घर के काम में हाथ नहीं बटाती। क्या घर के काम में मैं हाथ बटाऊँगी? मेरी खूबसूरती खराब नहीं हो जाएगी। अरे आपको घर का काम करने के लिए कितने लोग चाहिए? वो संस्कारी कुसुम घर के काम में आपकी मदद करती तो है। वैसे भी मेरे पढ़ने का टाइम हो गया। मैं छत पर जा रही हूँ, वहीं पढ़ाई करूँगी। यहाँ तो आप पढ़ने देंगी नहीं। ऐसा कहकर मीता अपनी किताबें लेकर छत पर चली जाती है। इधर कुसुम खेत पर पहुंचकर खेत से पानी निकालने का काम कर रही थी। वो सारा दिन अपने बाबा की तरह कड़ी मेहनत करती है और फ़सलों को डूबने से बचा लेती है। जब सावित्री घर का काम निपटाकर कपड़े सुखाने छत पर आती है तो देखती है कि मीता फ़ोन में गाने चलाकर छत पर डांस कर रही है। तो ये पढ़ाई हो रही है। पढ़ ही रही थी माँ, पढ़ते पढ़ते थक गई तो गाने चला लिया। आप तो हमेशा मेरे पीछे ही पड़ी रहती हैं। अच्छा मैं ये बताओ कि खाने में क्या बनाया? मुझे भूख लगी है। मैंने तेरे लिए खाना नहीं बनाया। क्यों? मेरे लिए खाना क्यों नहीं बनाया? आज से इस घर में खाना उसी को मिलेगा जो घर के काम में हाथ बटाएगा। अगर मुझे आज खाना नहीं मिला तो मैं कभी खाना नहीं खाऊँगी। खाना खाना है तो खुद बना ले। लेकिन मीता ने कभी खाना बनाना सीखा ही नहीं था। सावित्री उस दिन सचमुच में मीता को खाना नहीं देती है। लगता है आज भूखा ही रहना पड़ेगा। हो भूख के मारे उसके पेट में चूहे कूद रहे थे। जब कुसुम को इस बात का पता चलता है तो उससे रहा नहीं गया। वो अपने हिस्से का खाना लेकर मीता के पास जाती है। मीता, ले खाना खा ले। नहीं, मैं नहीं खाऊँगी। माँ ने मेरे लिए खाना नहीं बनाया। तो क्या हुआ? मैं तो तेरे लिए खाना लाई हूँ ना। चल, अब जल्दी से खा ले। हम्म, माँ बाबूजी के सामने बड़ी संस्कारी बनती है। तू ये सब मुझे नीचा दिखाने के लिए करती है ना? ये तो क्या कर रही है मीता? तू मेरी छोटी बहन है। मैंने तुझे गोद में खिलाया मैं तेरे साथ ऐसा क्यों करूँगी? अब जल्दी से गुस्सा थूक दे और खाना खा ले। कुसुम घमंडी मीता को अपने हाथों से खाना खिलाती है। इसी तरह से दिन गुजर रहे थे।
एक दिन की बात है, मीता कॉलेज जा रही। मीता रुक, मैं भी तेरे साथ चलूँगी। नहीं, मैं अपनी सहेलियों के साथ कॉलेज जा रही हूँ, तुझे अपने साथ लेकर कौन जाएगा? तू गवार है, मेरी सहेलियाँ मेरा मज़ाक उड़ाएँगी। इतना कहकर मीता अपनी सहेलियों के साथ कॉलेज चली जाती है। कुसुम पीछे पीछे अकेले ही कॉलेज जा रही थी। पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश हो रही थी, जिस कारण रास्ते में कीचड़ हो गया था। लेकिन मीता ने कीचड़ की तरफ़ ध्यान नहीं दिया और सहेलियों के साथ गप करते हुए जा रही। तभी उसका पैर कीचड़ में फिसल जाता है और वो तालाब में गिर जाती है। मीता को तैरना नहीं आता था। वो मदद के लिए चिल्लाने लगती है और अपनी सहेलियों को पुकारती है। निशा, रीना, मुझे बचाओ, मैं डूब रही हूँ, बचाओ मुझे। मीता की सहेलियाँ आपस में कहती हैं, इस गंदे तालाब में कौन जाएगा? किसी बरसाती कीड़े ने हमें काट लिया तो हमें कौन बचाएगा? डूबने दे उसे, वैसे भी वो बहुत घमंडी है, आज उसकी अकल ठिकाने आ जाएगी। मीता की सहेलियाँ उसे तालाब में डूबता हुआ छोड़कर चली जाती हैं कि तभी पीछे से आ रही कुसुम उसे देख लेती है। अरे, ये तो मीता है, ये डूब रही है, मुझे इसे बचाना होगा। वो मीता से कहती है, मीता, तू डर मत, मैं आ रही हूँ। कुसुम ने तुरंत पानी से लबालब भरे तालाब में छलांग लगा दी और मीता को डूबने से बचा लिया। वो उसे तालाब से बाहर निकाल कर ले आई। दीदी, मुझे माफ़ कर दो, मैंने आप सबके साथ बहुत बुरा बर्ताव किया, लेकिन आज आपने मेरी जान बचाकर ये साबित कर दिया कि आप सचमुच में तारीफ़ के काबिल हैं। आज आपने मेरा घमंड तोड़ दिया। उस दिन पहली बार मीता ने कुसुम को दीदी कहकर पुकारा था। कुसुम ने उसे गले से लगा लिया। मेरी प्यारी बहन, मैंने तेरा घमंड तोड़ने के लिए तुझे नहीं बचाया। मैंने तुझे बचाया है क्योंकि तू मेरी छोटी बहन है और मैं तुझे खोना नहीं चाहती हूँ। चल, अब घर चल। कुसुम मीता को घर ले आती है और उसके कपड़े धोकर सुखा देती है। मीता भी नहाकर आती है। उस दिन मीता का सारा घमंड धुल गया था। अब वो सबकी बात मानती और बड़ों का सम्मान करने लगी। गौरांशी के बाबा, हमें गौरांशी के लिए अब लड़का देखना शुरू कर देना चाहिए। गौरांशी के लिए लड़का मिलना बहुत मुश्किल है। अभी से शुरुआत करेंगे तब कहीं जाकर कोई रिश्ता मिलेगा।
तुम ठीक कह रही हो गौरांशी की माँ, लेकिन हमारी गौरांशी से कौन शादी करेगा? गौरांशी का बौनापन उसके लिए किसी अभिशाप से कम नहीं है।
हमारी गौरांशी में बस एक ही तो कमी है। घर के कामों में, सिलाई कढ़ाई में, खाना बनाने में गौरांशी काफ़ी तेज है। उसे कोई ना कोई ज़रूर पसंद कर लेगा।
ठीक है, मैं कल से ही लड़का देखने का काम शुरू कर देता हूँ।
सुरेश दूसरे दिन से गौरांशी के लिए लड़का देखने लगता है, लेकिन वो जहाँ भी जाता लोग गौरांशी के बौनेपन को लेकर मना कर देते या फिर दहेज में मोटी रकम की मांग करते। इसी तरह से दिन, महीने और कई साल बीत गए, लेकिन गौरांशी की शादी तय नहीं हो पाई। गौरांशी की उम्र निकली जा रही थी। गौरांशी घर के काम में काफ़ी फुर्तीली थी। वो सारे काम काफ़ी फटाफट और बेहतर तरीके से करती थी। अड़ोस पड़ोस के लोग उसके बौनेपन का मज़ाक ज़रूर उड़ाते थे, लेकिन अपने घर में कोई काम करवाना हो तो वे गौरांशी को ही बुलाते थे। ऐसे ही पड़ोस में रहने वाली मंजू चाची के घर पर शादी थी। मंजू गौरांशी के घर आई। अरे गौरांशी, कल मेरी बेटी मुनिया की शादी है। घर में बहुत सारा काम है। तू कल सुबह ही आ जाना हम? घर के कामों में मेरी मदद कर देना और मुनिया को सजा के तैयार कर देना। ठीक है चाची, मैं कल तड़के ही आ जाऊँगी। दूसरे दिन गौरांशी मंजू चाची के घर जाती है और शादी की सारी तैयारियाँ करवाती है। गौरांशी मुनिया का भी बहुत अच्छा मेकअप करती है और उसे रानी की तरह सजा देती है। शादी में सब मुनिया की तारीफ़ कर रहे थे। जयमाला की रस्म के दौरान मुनिया के पति का दोस्त राघव मुनिया से कहता है,
भाभी, आप तो किसी परी जैसी लग रही हैं। आपको जिसने भी सजाया है, उसके हाथों में कोई जादू है, तभी तो मुकेश की नज़र आपके ऊपर से हट नहीं रही।
ये जादू गौरांशी के हाथों में है, उसी ने मेरा मेकअप किया है और मुझे सजाया है। गौरांशी उस समय मुनिया के साथ स्टेज पर थी। मुनिया ने राघव को गौरांशी से मिलवाया। राघव को एक नज़र में गौरांशी भाग गई और उसी समय उसने ये बात अपनी माँ को बताई। लेकिन राघव बेटा, ये तो बौनी है।
माँ, हर इंसान में अच्छाई और बुराई दोनों होती है। बौनेपन के अलावा गौरांशी में सिर्फ़ अच्छाइयाँ ही अच्छाइयाँ हैं। मुझे मुनिया भाभी ने सब बता दिया है।
अपने इकलौते बेटे राघव के कहने पर मनीषा मान जाती है और अगले ही दिन वे दोनों गौरांशी के घर आ जाते हैं। भाई साहब, हमें आपकी गौरांशी बहुत पसंद है। मैं अपने बेटे राघव के लिए गौरांशी का हाथ मांगने आई हूँ।
बहन जी, ये तो गौरांशी का सौभाग्य है कि आप उसका हाथ मांगने खुद चलकर आए हैं, वरना हमने तो उसकी शादी की उम्मीदें छोड़ दी थी।
भाई साहब, शादी कब होगी और किससे होगी, ये फैसला तो ऊपर वाला करता है। भगवान ने मेरे राघव के लिए गौरांशी को बचा कर रखा था। हाँ ये बात और है कि दोनों के मिलने में थोड़ी देर हो गई। <laughs> इस तरह से गौरांशी की शादी राघव के साथ तय हो जाती है। कुछ ही दिनों में गौरांशी और राघव की शादी हो जाती है। शादी के बाद गौरांशी ससुराल आ जाती है। ससुराल आकर गौरांशी ने अच्छे से सब संभाल लिया था। राघव के पास अपने खेत थे। वो खेती बाड़ी करके अच्छे पैसे कमा लेता था। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। शादी के काफ़ी साल बीत गए, लेकिन गौरांशी माँ नहीं बन पाई थी, जिस बात से वो काफ़ी दुखी रहती थी।
क्या बात है गौरांशी, काफ़ी दिनों से देख रहा हूँ तुम परेशान रहती हो, किसी ने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं?
शादी से पहले तो अपने बौनेपन का ताना सुनती आई थी, लेकिन अब लगता है बांझ होने का ताना भी सुनना पड़ेगा। मेरी ज़िंदगी ताने सुनते सुनते गुजर जाएगी।
तुम परेशान मत हो गौरांशी, मैं तुम्हें शहर ले जाऊँगा और तुम्हारा इलाज करवाऊँगा, सब ठीक हो जाएगा।
हाँ गौरांशी बहू, तू अपना जी छोटा मत कर, देखना बहुत जल्दी तेरी गोद भी भर जाएगी। दूसरे दिन राघव और मनीषा गौरांशी को शहर लेकर जाते हैं और अच्छे डॉक्टर से उसका इलाज करवाते हैं।
देखिए, उम्र ज़्यादा हो जाने के कारण माँ बनने में इन्हें दिक्कत आ रही है। मैं कुछ दवाइयाँ दे रहा हूँ, इन्हें समय समय पर दवाइयाँ खानी होंगी और जब ये गर्भवती हो जाएँ तो डिलीवरी के लिए शहर आना होगा। इनकी डिलीवरी डॉक्टरों की देखरेख में ही होनी चाहिए।
ठीक है डॉक्टर साहब।
तीनों वापस गांव आ जाते हैं। अब गौरांशी ने दवाइयाँ खानी शुरू कर दी। कुछ दिन बीत जाने के बाद गौरांशी की तबीयत बिगड़ने लगी। उसे कमजोरी रहने लगी और चक्कर आने लगे। एक दिन तो वो घर का काम करते करते चक्कर खाकर गिर पड़ी। अरे गौरांशी बहू, गौरांशी बहू, ये तुझे क्या हो गया?
क्या हुआ माँ?
देखना गौरांशी को न जाने क्या हुआ, एकदम से चक्कर खाकर गिर पड़ी। तू जा, जा वैद्य जी को बुला ला। राघव भागकर जाता है और वैद्य जी को बुला कर लाता है। वैद्य जी गौरांशी की नब्ज देखकर कहते हैं,
बधाई हो मनीषा बहू, तुम दादी बनने वाली हो।
वैद्य जी की बात सुनते ही घर में खुशी की लहर दौड़ जाती है। मनीषा पूरे गांव में देसी घी के लड्डू बंटवाती है। गांव में सबको पता चल जाता है कि गौरांशी माँ बनने वाली है। मनीषा गौरांशी का बहुत ध्यान रखने लगती है। घर के सारे काम खुद करती है। माँ जी, घर में बैठे बैठे मेरा दिल नहीं लगता, मुझे भी कुछ काम करने दीजिए ना। गौरांशी बहू, एक बार बच्चा हो जाए उसके बाद तू चाहे जितना घर का काम करना, लेकिन अभी तुझे मैं कोई काम नहीं करने दूंगी। भूल गई क्या डॉक्टर ने क्या कहा था?
जब ये गर्भवती हो जाएं तो इनका खास ख्याल रखना होगा। इन्हें आराम की सख्त जरूरत होगी, नहीं तो बच्चे के स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ सकता है।
गौरांशी को डॉक्टर की बात याद आ जाती है। ठीक है माँ जी। धीरे धीरे दिन बीत रहे थे। मनीषा गौरांशी के खाने पीने का बहुत ध्यान रखती थी। उसे समय समय पर फल, जूस और ताजी हरी सब्जियां बनाकर खिलाया करती। कई महीने गुजर गए। गौरांशी के गर्भ का नवा महीना भी आ गया। एक दिन, राघव बेटा, गौरांशी का बच्चा अब नौ महीने का हो गया है। गौरांशी के प्रसव का समय नजदीक आ गया है। तुझे याद है ना डॉक्टर ने क्या कहा था?
हाँ माँ, मुझे अच्छी तरह से याद है। डॉक्टर ने कहा था कि गौरांशी का प्रसव शहर के बड़े अस्पताल में होना चाहिए।
हम्म, अब हमें गौरांशी को लेकर जल्दी ही शहर जाना होगा।
लेकिन माँ, मैं अभी कैसे जा सकता हूँ? अभी खेतों में फसल की बुआई का समय है।
लेकिन गौरांशी का शहर जाना बहुत जरूरी है राघव।
ऐसा करो, तुम गौरांशी को लेकर शहर चली जाओ, मैं पीछे से दो दिन के बाद शहर आ जाऊंगा।
ठीक है। दूसरे दिन मनीषा गौरांशी को लेकर शहर जाने के लिए ट्रेन पर बैठ जाती है। ट्रेन शहर की ओर तेज रफ्तार से चलने लगती है। मनीषा और गौरांशी को नीचे की सीट मिली थी। थोड़ी देर के बाद ही बारिश शुरू हो जाती है। धीरे धीरे बारिश की रफ्तार तेज हो जाती है और ट्रेन की रफ्तार धीमी। अरे ये क्या हो गया, ट्रेन बीच में क्यों रुक गई? और बाहर बारिश भी बहुत तेज हो रही है।
ऐसा लगता है ट्रेन की पटरी पर पानी भर गया है। वो आगे देखो, आगे बाढ़ का पानी भर गया है। अब ये ट्रेन आगे नहीं जा सकती।
हाय, अब मेरी बहू का क्या होगा? हम लोग शहर कैसे जाएंगे? ट्रेन घंटों वहीं रुकी रही। रात हो गई थी, लेकिन बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। बाढ़ का पानी अब ट्रेन के भीतर आने लगा था। माँ जी, बाढ़ का पानी हमारी सीट तक आ गया है, अब हम कहाँ जाएंगे? तभी एक मुसाफिर ने कहा,
आप दोनों ट्रेन की ऊपर वाली सीट पर जाकर बैठ जाइए।
लेकिन तभी उसकी नजर गौरांशी पर गई।
और माफ कीजिएगा, आप तो बौनी हैं, आप ऊपर तक नहीं जा सकती।
अपने बारे में बौनी शब्द सुनकर गौरांशी को बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो कुछ नहीं कहती है। बाढ़ के पानी में गौरांशी और मनीषा की सीट डूब चुकी थी। दोनों पानी में भीग रहे थे। तभी गौरांशी के पेट में अचानक बहुत तेज दर्द होने लगता है।
आह, माँ जी माँ जी मुझे बचाइए। मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है। ऐसा लग रहा है मेरी जान चली जाएगी। तू तू घबरा मत गौरांशी बहू, सब ठीक हो जाएगा। गौरांशी दर्द के मारे रोने लगती है। पता नहीं ये ट्रेन कब चलेगी, बाढ़ का पानी कब उतरेगा और कब हम लोग शहर पहुँचेंगे। इतनी देर में तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होगा गौरांशी बहू, तू हिम्मत रख। गौरांशी की हालत देखकर मनीषा भी बहुत घबरा गई थी। वो मदद के लिए आसपास के लोगों की तरफ़ देखने लगी। तभी एक लड़की मनीषा के पास आई और बोली, आंटी जी, आप घबराइए मत, मैं एक डॉक्टर हूँ, मैं आपकी बहू की मदद करूँगी, शायद उसे प्रसव पीड़ा हो रही है। बहुत अच्छे समय पर आई हो बेटी। हाँ अब तुम ही हमारी मदद करो, शायद भगवान ने तुम्हें हमारे मदद के लिए ही भेजा है। आंटी जी, सबसे पहले आप अपनी बहू को ऊपर की बर्थ में ले जाइए, नीचे तो पानी भर गया है। ठीक है बेटी। मनीषा गौरांशी को अपनी गोद में उठाती है और उसे ऊपर की बर्थ पर लिटा देती है, जिसके बाद वो डॉक्टर गौरांशी का इलाज करती है। उस डॉक्टर की देखरेख में गौरांशी एक प्यारे से बेटे को जन्म देती है। ट्रेन में जहाँ सभी लोग बाढ़ के कारण परेशान थे, वहीं एक नवजात शिशु की किलकारी सुनकर सभी बहुत खुश हो जाते हैं। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद बेटी। आंटी जी, ये तो मेरा फ़र्ज़ था। एक डॉक्टर का पहला कर्तव्य होता है मरीज़ की जान बचाना। गौरांशी के बेटे के जन्म के बाद ट्रेन से बाढ़ का पानी भी निकल जाता है। धीरे धीरे बाढ़ का पानी पटरी से भी उतर जाता है। ट्रेन चल पड़ती है। मनीषा और गौरांशी दूसरे स्टेशन पर उतर जाते हैं और दूसरी ट्रेन पकड़कर वापस गाँव आ जाते हैं।